एक औषधीय फल की बात करेंगे जिसको हम बेर के नाम से जानते हैं। यह रेमनेसी फैमिली का है और इसको Indian_Jujube नाम से भी जाना जाता है। इसका बॉटनिकल नेम Zizyphus_mauritiana है। इसका प्रोपेगेशन सीड के माध्यम से और कटिंग के माध्यम से किया जाता है। इसके ग्लेब्रस लीव्स हैं और छोटे-छोटे इसके अंदर थॉर्न्स होते हैं, लेकिन इसका पत्र, इसकी छाल, इसकी मूल, इसके फल सभी के अंदर म्यूसिलेजिनस मटेरियल मिलता है जो ब्रोंकाइटिस की समस्या का निराकरण करता है और बहुत सारे मिनरल्स इसके अंदर पाए जाते हैं, प्रोटीन और अमाइनो एसिड्स इसके अंदर पाए जाते हैं, कार्बोहाइड्रेट और फाइबर पाए जाते हैं। इसके बीज के अंदर पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड पाया जाता है। अब हम इसके गुणों की अगर बात करें तो बहुत औषधीय गुण हैं इस प्लांट के और यह antibiotics का अल्टरनेटिव फॉर्म भी इसका कहा जा सकता है। food_born_infection, जिसको nosocomial_infections भी कहा गया है, उससे ये हमें प्रिवेंट करता है। कई बार देखा ही जाता है कि एंटीबायोटिक को लेने के बाद हमारा भूख लगना बंद हो जाता है, पेट में क्रैम्पिंग जैसी स्थिति आती है, abdominal pain होता है, वोमिटिंग या जी मचलाना जैसी समस्या हो जाती है, कुछ भी डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। तो क्या हो जाता है कि antibiotics के कारण dysbiosis हो जाता है। हमारी जो गट होती है उसके अंदर जो माइक्रोबियल बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाता है। हमारी गट के अंदर Bifidobacterium, लैक्टोबैसिलस, Streptococcus और Enterobacteria का जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिसके कारण कोई भी foreign agent हमारे गट के अंदर एंट्री कर जाता है और हमारी कंडीशन ख़राब हो जाती है। तो हमें अगर इसके अल्टरनेटिव फॉर्म में इसके जूस बनाकर अगर हम लें तो वो एंटीबायोटिक का कार्य करता है, rheumatism की समस्या का निराकरण करता है, फीवर के लिए, मेंटल डिसऑर्डर के लिए इसको हमें यूज़ करना चाहिए कई बार। लेकिन इसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये एसिटाइल कोलिन एस्टरेज जो एंजाइम होता है, जो एसिटाइल कोलिन का ब्रेकडाउन करता है, उसका इनहिबिटर होता है। तो हमें पार्किंसन डिसीज़ के जो पेशेंट्स हैं उनको लंबे समय तक या फिर ये कहें उनको ज़्यादा देना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़ा देता है और पार्किंसन डिसीज़ के पेशेंट की सीवियरिटी भी बढ़ जाती है। इससे डिस्काइनेसिया और अनकंट्रोल्ड इनवॉलेंट्री मूवमेंट्स बढ़ जाते हैं। हमें पार्किंसन डिसीज़ के पेशेंट को इसको नहीं देना चाहिए। बाकी इसके जो पत्ते होते हैं वो एंटी फंगल होते हैं। इसका डिकॉक्शन बनाकर बालों को धोना चाहिए, जो कि कंडीशनर का कार्य करता है। इसका swaras कफ को निकालने वाला म्यूकोलाइटिक का कार्य करता है और वात, पित्त, कफ तीनों प्रकार के दोषों का भी शमन करता है। यह बहुत सेफ है, इसको आसानी से हम लोग ले सकते हैं। यह एंटी डायबिटिक पोटेंशियल भी रखता है। इसके अंदर डामारेन सेपोनिन पाया जाता है, जो कि एंटी फंगल एक्टिविटी अपनी शो करता है। ब्रोंकाइटिस में दिया जाता है और मेंटल स्ट्रेस या anxiety आजकल हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा हो गई है, तो उससे निराकरण के लिए भी इसका हमें सेवन करना चाहिए। यह बहुत सेफ है। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ, और आपके कोई सजेशन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। देखते रहिए नए नए प्लांट को नई नई जानकारी के साथ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम।